हमारी चैनल ग्यान विशेश को सब्सक्राइब करो और सबसे पहले वीडियो देखने के लिए बेल आइकन दबाएए दोस्तो आज मैं आपको पुदिना के फायदे के बारे में बताऊंगा पुदिना तुलसी की प्रजाती का एक पुदा होता है जो बहुत छोटा और खुशवुदार होता है ज्यादा तर बोजन और चायका जायका बठाने के लिए पुदिना का उपयोग किया जाता है दोस्तो इस पोध्य का अंग्रीज नाम मिंट और वेग्यानिक नाम मेंता है ये पोधा अनेक प्रकार की बिमारियों में उप्योग में लिया जाता है इसके अवसद्य कुन किसी चमतकार से कम नहीं है ये डिप्रेशन, ठकान, सिर्दर्द और जी मचलाना जैसे समिश्या और वजन बढ़ने से रोपता है दोस्तो इसका सिवन करने से पाचन तंत्र दूरस्त बनता है इसके अलावा ये अस्तमा को दूर करता है, स्मरण सक्ती बढ़ाता है और तवचा के लिए पाइदे मंद होता है तो दोस्तो आज की वीडियो में हम पूधिना के पाइदे के बारे में ही बात करेंगे तो चलिए आगे बढ़ते हैं और जानते हैं इसके गुणों के बारे में दोस्तो इस पोधी में अनेक प्रकार के अवसदियक गुण पाये जाते हैं दोस्तो ये पोधा एंटी ओक्सिडेंट से परपूर होता है और उचित मातरा में विटामिन ए प दोस्तो पूधिना खुस्पुदार होता है इसके पत्तों की चाय पिने से भोजन के प्रती अरूची दूर होती है और पोखबढ़ती है तथा पाचन सकती मजबुत बनती है दोस्तो पूधिना पेट की कई बीमार्यों को ठीक करने की एक कारगर अवसदी है पेट से पूदिने की पत्यों का ताजारस निकाल कर या इसके पत्तों को उबालकर चाय की रूप में सेवन कर सकते हैं। इससे पेट की गड़बडी दूर होती है और पाचन चक्ते मजबुत बनती है। दोस्तों ये सभी प्रकार की खांसी को मिटाता है और फेपडों में जमा हुए बलगम को दूर करता है। इसलिए इसे अस्तमा में ज़्यादा तर उप्योग में लिया जाता है। खांसी और अस्तमा की समश्या होने पर पूदिने को सुखा कर इसे कपड़े से चान कर चूर्ण बना ले। अब इस चूर्ण को एक चमच की मात्रा में दिन में दो बार पानी के साथ सेवन करे। या इसकी चाय बना कर सेवन करे। इससे कुछी दिनों में खांसी और अस्तमा से निजाद मिलता है। दोस्तों ये दोनों प्रकार की ब्लड प्रेशर को नियंद्रिद करता है। ब्लड प्रेसर की समस्या होने पर पूदिने की ताजी पत्तों की चिटने बना कर या इसका रसनी काल कर सेंदा नमक, काली मिर्च और किसमिस डाल कर इसका सेवन करें। दोस्तो पूदीना के पत्यों की चाय बनाकर रोजाना सेवन करने से स्मर्ण सक्ती काफी तेज बनती है। दोस्तो पूदीना का तेल बनाया जाता है जिसे पेपर मिंट तेल से जाना जाता है। दोस्तो ये पोधा दांतों के लिए भी काफी फायदेमंद होता है। दोस्तो हम आपको बता दे कि दंतमन चिन बनाने में पुदिना का ज़्यदातर उपयोग किया जाता है। ये दांतों को स्वच्च करता है और सांसों को तरोताजा बनाता है। ये मुहू में बेक्टरिया के विकास को रोक देता है। दोस्तो ये महिलाओं के लिए भी काफी भायदेमन होता है। पुदिना की पत्यों की सुखी चुड़न को सहत के साथ समान मात्रा में मिला कर दिन में दो बार पिने से महिलाओं में मासिक तर्म नीमित हो जाता है। दोस्तो पुदिने की ताजी पत्यों का रस निकाल कर निम्बू का रस मिला कर सिवन करने से हीच की बंध हो जाती है। सर्दी और जोकाम जैसे समस्या हो जाती है। तो ऐसे में पुदिना के पत्यों को पाने में उबालकर इसकी भाप लेने से तुरुंत आराम महसूस होता है। तो दोस्तों ये थी आज की महत्व पूर्ण जानकारे। वीडियो पसंद आने पर लाइक करे, सेर करे और चैनल को सब्सक्राब जरूर करे। मिलते हैं अगली वीडियो में फिर एक नई जानकारे के साथ। मिलते हैं अगली टानकारे के साहिए। झाल झाल